कि अगा है अससलाम अलेकूम दोस्तों कोनिकल टेक आपके अलाई एक नई वीडियो इस एटियो क्लाउड स्टोरिज क्या है और कौन सी बेस्ट क्लाउड स्टोरिज सर्विसेद व्योदाई अठारां के लिए Cloud Storage Cloud Storage है कि Internet पर अपना डेटा स्टोर करवाना उसका backup रखना आपको जो परसन लेटा है या कोई में और मुफीज आपका डेटा है और आप चाहते हैं कि आप उसको Internet पर रखें ताकि वो सिक्यूर रहें और आप कही से भी उसको अपने Laptop, Mobile या किसी और डिवाइस को इस्तेमाल करते हुए Internet के जरी अक्सेस करें तो आप Cloud Storage का इस्तेमाल करते हैं जिस तरह Internet का इस्तेमाल रोजबोज बढ़ता जा रहा है और Internet के Users की आदाद बढ़ती जा रही है Different Companies आगे या मार्कीट में जो आपको फिसिल्टी रहती है कि अपना डेटा ओन लाइन इंटरेट पर स्टोर करवा सके चाहिए वो आपकी फोटोज हो चाहिए आपको कॉमपनी का डेटा हो चाहिए वो परसन इंफरमेशन हो इमिजिस, वीडियो बगारा कुछ भी हो आप ओन लाइन स्टोर कर सकते हैं जिसको हम कहते हैं क्लाउड स्टोरेज मुख्तिफ कमपनी ऐसे ड्रॉप बॉक्स, गूगल ड्राइव, वन ड्राइव, आई क्लाउड, एमाजोन वेब सर्विसिस और इसके लावा बहुत सारी कमपनीज हैं जो आपको क्लाउड स्टोरेज की फिसलिटी प्रोवाइड कर रही होती है आज की वीडिया हम बात करें कुछ मिशूर क्लाउड सर्विसिस के बारे में उनकी जो सर्विसिस हैं उनकी जो प्राइसिंग हैं उसके बारे में हम डिसकस करेंगे देन हम अपने इसाब से select कर सके हैं कि आपको कौन सी service चाहिए आपकी जो storage के हिसाब से और आपके data के हिसाब से and then आपकी जो budget है उसके हिसाब से सबसे पहले हम discuss करते हैं dropbox को dropbox जिसका नाव आपने सुनाई हो आपके यह काफी मशूर है और यह बहुत जाज़ इस्तेमार के जा रहा है data storage के लिए इस पर आपना data store कर सकते हैं और इसके जो इंटरफेस है और बहुत इसे बदस किसम का होता है अंड्राइड अप वग अप्लिकेशन इसके लाव डेस्ट अप्लिकेशन भी आप इस्तिमाल कर सकते हैं data storage के लिए आपका data simply server पर एक store होता है और आप कहीं से भी उसको access कर सकते हैं बहुत ही असानी के साथ internet को इस्तिमाल करते हुए then आता है google drive, google drive गुगल की एक product है google आपको facility दे रही होती है data को online store करवाने के लिए अगर आप android को mobile इस्तिमाल करें यह जीमेज पाव बहुत जा काम है तो आप गुगल drive की तरफ जा सकते हैं क्योंकि गुगल आप्लिकेशन यह गुगल की प्रोड़क्ट्स हैं तो जो गुगल की अपनी प्रोड़क्ट्स हैं उनके साथ यह वन ड्राइब के प्ली संब्सक्रणतिए बहुत जब्रदस द्रीके से होती है आपका फिर ग्रटकर के लिए उट्रीं कर्वा सकते हैं उसके प्लाइब और उनलाइं स्टोर करवा सकते हैं गूगल ड्राइव पे गूगल ने इंटर्डूस कर वाया साथ एक गूगल फोटोज का जिसमें आप जो अपनी इमिजेज है वो खास एक उन्होंने अलाइदा एक सेक्शन मना दिया है गूगल ड्राइव में जहां पर आप में सिर्फ इम जोग आप से उनकी प्राइसिंग प्लैएम फिर्च्छ रोते हैं गूगल ट्राइव के बाद हम बाद करते हैं वग्रार्इव की मैक्रोसाफ्त हरा अफट लूकर ऑी है इसमें आपको शो रहा होता है एक वंडुरायू का भी ऑप्शन आ रहा होता है क्या आपाइव न्य मेगा की मेगा एक न्यूजिलेंड बेस्ट क्लाउड स्टोरे सर्विस है और मेगा ही है जो आपको फसीलिट देता है 50 GB तक फ्री डेटा स्टोर करने की जो पिछे हमने दो तीन सर्विसे की बात की है उनका मैक्सिमम 15 GB तक आप फ्री में डेटा स्टोर कर सकते हैं लेकिन मेग पिट फॉर्म में होता है उनको हैकर्स अक्सेस नी कर पाते इस तरह हम कह सकते हैं कि मेगा भी हमाई लेक बेस्ट ऑप्शन है और जो यूजर्स हैं जो फ्री को तर्जी देते हैं वो 50 GB तक फ्री को इसमें स्टमाल कर सकते हैं अंड जैन हम बात करते हैं आई कलाउड की अबेकर यूजर है वह बहुत कुछ जानते हैं इसके बारे में आई कलाउड अपवल की एक सर्विस है जिसमें आप अपना डेटा जो है ओनलाइन स्टोर करवा सकते हैं अगर आप अपसोर यूजर है तो आप पार्टिकॉर्ल इसको इसको इस्तिमाल कर सकते हैं बहुत से लाव आप अपने डड़ा स्टोर करोवाना चाते याए कॉलड फे टोप इस्क्नी के बारे में कि कौम कौ steps को कि कि को कौँ कउसी कॉपनीज कितने कितने पैसे ले रहे हैं कि साथ से उपनी यह पैकेज़े रहिए हैं प्र्ड्बोक्स की ड्रोप लोग Suri destra होता है तो जीबी तक इसके अगर कोई राफर करते हैं आप बाकी यूजर्स को तो आप 32 तक यूजर्स राफर कर सकते हैं मजीद और हर यूजर का आपको 500 MB फ्री मजीद मिलेगा इस तरह आप 16 GB मजीद इससे हन कर सकते हैं फ्री स्टॉरिज गूगल ड्रावव आपको दे हां 15 GB तक फ्री और वन्ड्राव वे जीडिए और वन्ड्राव डॉख मजीद तरह आपको एक यूजर्स का multif 5 Awesome MB फ्री में देहा हुता आप 32 यूजर्स रैफर सकते हैं वन ड्राइब के लिए उसके लिंक को शेर करते हुए और आपको उसका सोना जीबी मिल जाता होता है डाटा मज़ीद फ्री में आई क्राउड आपको दे रहा होता है फाइव जीबी फ्री और यहां पर एक बोक्स का आ रहा है वो भी बेस्स सर्विस है अगर हम बात करें यहां पर आई क्लाउड के बाद तो बोक्स ही आता होता है तो वो आपको 10GB तक फ्री में दे रहा होता है और जो फ्री वरिजन आप यूज़ कर रहे होते हैं उन में मेगा और बोक्स लिमिटेशन भी देता है और यहां पर नीचे आपके प्लेटbildung यह जो स्पोर्टड है वो आ रहे हैं आप देख सकते हैं आप इसकी अपके यह बून लू कर सकते हैं और डाटा जो स्टोर कर रहे होते हैं आप यह सेक्यूर होता है और इसको कोई भी एकसेस नीख कर पाता आपके पाता है। तो यह हमने जाना क्लाउड स्टोरिज के बारे में मुख्तित कॉंपणियां है जो क्लाउड स्टोरिज की फिसिलिटी दे रही होती हैं। इन company के लाव बहुत सारी company आपको मिल जाएंगी market में जहां पर आप अपना data store करवा सकते हैं इसका फाइदा यह होता है आपके data online store होता है backup आपके पड़ा होता है अगर आपका खुदाना खासता laptop है या computer या खराब होता है या crash कर जाता है या आपका mobile करी पर गुम हो जाता है तो आपके पास data होता है उसका backup पड़ा होता है मलब आपके mobile तो चला जाता है लेकिन आपका data नहीं जाता data आपके पास ही पड़ा रहता है किसी भी online data storage application के उपर उमीड है वीडियो आपको पसंद आई होगी और आप अपने इसाब से एक plan सिलेक्ट कर सकते है data storage के लिए और अपने लिए जो suitable company है उसको सिलेक्ट कर सकते है वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक कीजिएगा मज़ीड वीडियो उसके लिए चैनल सबस्क्राइब कीजिए अगली वीडियो तक के लिए अलाँ आफिज